So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NIFTY बैंक के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे NIFTY और BANK NIFTY के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड कर देती हूँ, यहाँ तक के स्टॉक्स के ऊपर भी आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और आज के इस वीडियो में हम लोग एक स्टॉक के बारे में भी बात करने वाले हैं और आगे भी ये कंटिन्यू करने का मैं ट्राई करूंगी कि एवरी वीडियो में मैं एक स्टॉक के बारे में तो बात करूं ताकि आपको इन्वेस्टमेंट करने में भी आसानी हो सके। तो आज का जो स्टॉक रहेगा वो रहेगा रिलायंस। NIFTY बैंक का एनालिसिस हो जाने के बाद मैं लास्ट में रिलायंस के ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूंगी और यहाँ से क्या कैसा परफॉर्मेंस रहेगा रिलायंस का आगे आने वाले सेशंस में, इसके बारे में भी आपको जानकारी मिल जाएगी। सो, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और बेल नोटिफिकेशन को नहीं प्रेस किया है तो जल्दी से कर लो ताकि मेरे एवरी वीडियोस की एवरी नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाए और कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। और एक इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपने मुझे अभी तक मेरे पब्लिक Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। ये फ्री चैनल है और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। यहाँ पर ज्वाइन करने के क्या फायदे हैं तो देखिए, यहाँ पर आपको प्रीमियम ग्रुप के रिगार्डिंग सारी डिटेल्स तो मिलती ही है। इसके साथ साथ जो प्रीमियम ग्रुप के अंदर फर्स्ट ट्रेड होता है वो मैं यहाँ पर भी अपडेट कर देती हूँ। इसके साथ साथ मेंबर्स के रिव्यूज और मेंबर्स के प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट्स भी मैं यहाँ पर अपडेट कर देती हूँ। और ये सामने जो आप इंफॉर्मेशन देख रहे हो ये प्रीमियम ग्रुप के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन है। फोर थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ है और आपको पेमेंट के लिए इस क्यूआर कोड को स्कैन करके या फिर इस यूपीआई आईडी पे पेमेंट करना है और पेमेंट के बाद पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर देना है। अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो भी आप मुझे इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर सकते हो। बहुत सारे लोगों के पास यूपीआई ऑप्शन नहीं होता है पेमेंट के लिए तो वो लोग मुझे एनईएफटी के लिए भी पूछ सकते हैं इसी नंबर के ऊपर। और अगर आपको कोई भी डाउट होगा प्रीमियम ग्रुप के रिगार्डिंग तो आप मुझे इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर दो। सो आई होप कि आपको समझ में आ चुका है। अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं BANK NIFTY का एनालिसिस। तो BANK NIFTY के लिए मैंने आपसे क्या कहा था, NIFTY बैंक हमें इस लेवल के तरफ जाता हुआ दिख रहा है, इस कैंडल के समय मैंने आपसे कहा था, और NIFTY बैंक ने ये एक लेवल जो है वो अचीव कर दिया है। आज का हाई देखें तो 38,179 का हाई था। मैंने आपसे एक और बात कही थी कि अगर NIFTY बैंक 38,000 के ऊपर सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से NIFTY बैंक हमें और अपसाइड के लिए जाता हुआ दिखाई देगा इंट्राडे में भी, और कहाँ तक जाता हुआ दिखाई देगा 38,150 और 200 के रेंज में। तो अभी 38,000 क्लियर हो चुका है, तो यहाँ से NIFTY बैंक के लिए मेजर रेजिस्टेंस है। तो NIFTY बैंक थोड़ा स्लोली स्लोली हमें अपसाइड के लिए जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो, अभी अगर हम लोग देखें तो डेली चार्ट के ऊपर NIFTY बैंक ने एक पॉजिटिव कैंडल फॉर्म की है, लेकिन एक इनडिसिसिव है, तो यहाँ पर मार्केट थोड़ा फंस सकता है। यहाँ से मार्केट या तो अपसाइड के लिए जाएगा, तो कहाँ से जाएगा 38,250 क्लियर होने के बाद। अगर 38,250 क्लियर नहीं होता है तो यहाँ से मेजर फॉल भी होगा टुवर्ड्स 37,000। तो उसके लिए प्रिपेयर रहिएगा। और मैं हमेशा कहूंगी कि प्रॉफिट बुक कर लिया करो। अगर आप बुलिश व्यू में हो और आपने डाउन साइड से बाइंग की हुई है तो यहाँ से आपको जरूर टाइम टाइम पे प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। अगर आप सोचोगे कि नहीं अभी मैं 38,350 का वेट करता हूँ या फिर 38,500 का वेट करता हूँ तो कुछ भी हाथ नहीं लगेगा। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। और जो ऑप्शंस के अंदर काम कर रहे हैं, देखिए अभी अगर आपने 38,000 के ऊपर पोजीशन बनाई हुई है और आप सोच रहे हो कल गैप अप होगा तो हम लोग कल अपनी पोजीशन क्लोज करेंगे, कल हम लोग कैरी करते हैं, तो इस वजह से अगर बहुत सारे लोगों ने इस ऑप्शंस के अंदर आज कैरी किया हुआ है तो कल नुकसान होने के चांसेस भी बने हुए हैं। आज की देखो बात कर लो, आज भी मार्केट ने कुछ खास ओपनिंग की नहीं थी, लेकिन फिर भी NIFTY बैंक ने मैनेज तो किया अपसाइड के लिए जाने के लिए। तो वैसे ही कल भी हो सकता है, कल रेंज बाउंड सेशन भी हो सकता है, कल पूरा दिन मार्केट एक रेंज में भी रह सकता है। WEDNESDAY है, WEDNESDAY को एक अच्छा मूवमेंट भी मिलता है और अगर मंडे और ट्यूसडे को अच्छा मूवमेंट मिल जाता है तो WEDNESDAY को मार्केट थोड़ा कंसोलिडेटिव रहता है। तो इसके लिए प्रिपेयर रहिएगा क्योंकि थर्सडे को एक्सपायरी होगी, तो इस वजह से कोई भी पोजीशन कैरी मत कीजिएगा, इंट्राडे कीजिएगा। अगर पोजीशन कैरी करनी है तो आप नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी की कैरी कर सकते हैं। इस वीक के अगर करेंगे तो आपका लॉस ही लॉस होगा, क्योंकि ऑप्शन बायर्स कम पैसा बनाते हैं as compare to option sellers. लेकिन फिर भी अगर आप प्रॉपर गाइडेंस के साथ करोगे तो आप डेली ऑप्शन बाइंग करके भी प्रॉफिट बना सकते हैं और इस प्रीमियम ग्रुप के अंदर हमारे ये पॉसिबल है। यहाँ पर मैं लर्निंग भी आपको प्रोवाइड करती हूँ, एक आपको ट्रेड देती हूँ और सिर्फ वॉच करने के लिए बोलती हूँ ताकि आपको भी समझ में आ सके कि मार्केट काम कैसे करता है। वैसे ही आज मैंने 38,000 सी का ट्रेड दिया था 300 के ऊपर बाय करने के लिए और यहाँ पर हमने ये नोटिस किया कि मार्केट जब 38,000 के अबाव पहुंचा, स्लोली हमें मूवमेंट दिखाई दिया और 340, 330 तक ही NIFTY बैंक जा रहा था। उस ऑप्शन का ट्रेड जो हो रहा था वो 330 और 340 के रेंज में ही हो रहा था, यानी कि यहाँ से NIFTY बैंक थोड़ा स्लो होता हुआ हमें दिखाई दिया। अदरवाइज अगर मॉर्निंग से देखें और पिछले दो दिन से भी देखें तो NIFTY बैंक हमें अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिख रहा था ऑप्शंस के अंदर भी। तो ये एक बात है, प्रीमियम ग्रुप के अंदर आपको लर्निंग के साथ साथ अर्निंग भी हो रहा है। सो, अभी अगर हम लोग देखें option chain data NIFTY bank का, तो कॉल साइड में सबसे ज्यादा 38,000 के ऊपर ओपन इंटरेस्ट है और कॉल राइटिंग की बात करें तो हाईएस्ट कॉल राइटिंग 23,000 की हुई है 38,500 के ऊपर। ऊपर के साइड में पोजीशंस बनती हुई दिख रही है NIFTY बैंक के अंदर। और पुट साइड में देखें तो पुट राइटिंग सबसे ज्यादा 22,000 की दिख रही है जो कि है 37,900 के लेवल के ऊपर। लेकिन बहुत बढ़िया ओपन इंटरेस्ट कहीं पे नहीं है। 1 लाख का जो सामने हमें ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है वैसा हमें पुट साइड में कहीं नहीं दिख रहा है। सिर्फ 88,000 का और 80,000 का हाईएस्ट है ओपन इंटरेस्ट जो कि है 37,500 एंड 37,000 के लेवल के ऊपर। तो थोड़ा केयरफुल रहिएगा, अच्छा सपोर्ट कहीं नहीं दिख रहा है। अगर NIFTY बैंक गिरता है तो धड़ाम से नीचे गिरेगा और 37,500 के तरफ ही NIFTY बैंक के लिए सपोर्ट है। और अगर 37,500 भी ब्रेक होता है तो 37,000 के तरफ इस जो ये सपोर्ट जोन है यहाँ तक NIFTY बैंक फिर गिरने के चांसेस बने हुए हैं। सो, अभी अगर हम लोग इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा यहाँ से 37,950 का लेवल। अगर NIFTY बैंक इस लेवल से नीचे फिसल जाता है या फिर इससे नीचे ओपनिंग कर देता है तो यहाँ से NIFTY बैंक हमें 37,710 एंड 37,550 के तरफ गिरता हुआ दिखाई देगा। फिर डाउन साइड के लिए ये NIFTY बैंक के लिए सपोर्ट है। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 38,080 का लेवल रहेगा। अगर इसके ऊपर ओपनिंग हो जाती है या फिर 50 से 30 मिनट्स के लिए NIFTY बैंक इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से thirty, 38,210 एंड 38,350 तक का मूवमेंट हम लोग NIFTY बैंक के अंदर फिर देख सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे NIFTY बैंक के लिए। सो, जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लीजिएगा।
और अभी अगर आपको कुछ भी डाउट है इसके अलावा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी हम लोग बात कर लेते हैं रिलायंस के ऊपर। तो रिलायंस का एक बार हम लोग चार्ट देख लेते हैं। मेरे सामने रिलायंस का one day candlestick pattern chart है और रिलायंस की अभी अगर मैं बात करूं तो देखिए रिलायंस यहाँ से एक अच्छी तेजी में हमें दिख रहा है और मोमेंटम भी बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। और यहाँ से जो तेजी हुई है ये कायम है। पिछले चार सेशन से रिलायंस हमें कंटिन्यूअस अप ट्रेंड में दिख रहा है और आज का इसका जो टारगेट था इंट्राडे के लिए 2600, ये भी इसने अचीव कर दिया है। अभी अगर मैं अपसाइड की बात करूं तो अपसाइड के लिए रिलायंस का जो टारगेट है वो 2800 का है। और अभी अगर आप सोचोगे कि इन्वेस्टमेंट करना सही रहेगा या नहीं तो मैं कहूंगी कि थोड़ा वेट करें, क्योंकि देखिए लास्ट टाइम भी 2600 से रिलायंस काफी नीचे गया था। तो इसीलिए अभी अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की सोच रहे हैं तो 2610 इसके ऊपर रिलायंस को सस्टेन करने दीजिएगा। अगर रिलायंस इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है तो जरूर बाइंग की पोजीशन आपको बनानी चाहिए। अदरवाइज यहां से अगर मैं कैंडल देखूं तो थोड़ी रिजेक्शन कैंडल दिख रही है, तो यहां पर अगर आपको 2500 एंड 550 के रेंज में रिलायंस मिलता है तो भी आप बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि अभी बाइंग के लिए थोड़ा मोमेंटम कम है और यहाँ से कुछ भी होने के चांसेस है। तो अगर आपको डाउन साइड से मिलता है तो वेल एंड गुड रहेगा, क्योंकि अपसाइड के लिए अगर आप तीन से चार महीने के लिए इसको होल्ड रख सकते हैं तो जरूर आपको बेनिफिट होगा। और रिलायंस ऐसा स्टॉक है जो लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ही बढ़िया रिटर्न देगा ही देगा। तो मेरे ख्याल से अभी रिलायंस के अंदर आपको वेट करना चाहिए। बाइंग की पोजीशन जो दो लेवल्स मैंने आपको बताए हैं, एक तो 2610 के ऊपर या तो 2500 और 550 के बीच में आप बाइंग कर सकते हैं। सो ये मेरा व्यू रहेगा रिलायंस के ऊपर। अभी जैसे आपको ठीक लगे वैसे आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हैं। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.